दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, बिल्डिंग समय के साथ जैसे जैसे पुराना होने लगता है वैसे वैसे पूरे घर में सीलन, सीपेज, लीकेज की समस्या बढ़ने लगती है। हर जगह पेंट, पीओपी, प्लास्टर उखड़ने लगता है। आप अपने घर की जितनी भी सफ़ाई करवा लें, उतना ही आपका घर सफ़ाई करने के बाद भी गंदा हो जाता है। आप तरह तरह के उपाय करते हैं, लेकिन आपकी समस्या जो है उसका आप परमानेंट सॉल्यूशन नहीं प्राप्त कर पाते हैं। आपके द्वारा किया गया उपाय से आपका पैसा और समय दोनों बर्बाद तो होता ही है, लेकिन आपके घर की मजबूती और सुंदरता पहले की तुलना में और कम हो जाती है। आप भी ऐसी समस्याओं से अगर हमेशा के लिए छुटकारा पाना चाहते हैं तो उसमें सेवन कोटिंग वाटरप्रूफिंग ट्रीटमेंट का काम करवा लें, क्योंकि सेवन कोटिंग वाटरप्रूफिंग ट्रीटमेंट का काम है मजबूती। सेवन कोटिंग वाटरप्रूफिंग ट्रीटमेंट में पॉलीमर्स और इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट पर काम किया जाता है। पॉलीमर्स केमिकल में नंबर एक प्राइमर कोटिंग की जाती है, नंबर दो सीमेंटेशियस लेप लगाया जाता है, नंबर तीन सीमेंटेशियस कोटिंग भी की जाती है। इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट में हम लिक्विड फॉर्म में रबड़ का उपयोग करते हैं। नंबर एक रबड़ की प्राइमर कोटिंग की जाती है, उसके बाद ग्लास फाइबर में सीट पूरी सतह पर बिछाई जाती है। नंबर दो फाइबर मेश के ऊपर रबड़ की टॉप कोटिंग की जाती है। नंबर तीन सेकेंड रबड़ का प्राइमर किया जाता है। नंबर चार रबड़ की टॉप कोटिंग की जाती है। इस प्रकार टोटल सेवन कोटिंग वाटरप्रूफिंग का काम किया जाता है। जो लोग चैनल पर नए आए हैं, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को शेयर कर दे। ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे चैनल पर विजिट भी कर सकते हैं, मुझे कॉल और व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। कंपनी की सर्विस दोस्तों पूरे दिल्ली और पूरे इंडिया में अवेलेबल है। धन्यवाद।